नमस्कार मित्रों आप सबका स्वागत है चित्वनलाई लर्निंग पर 28 सेकिंडर के अंदर हमने स्टार्ट कर रखा है अपना गांधी जी की नई तालिम ये 28 सेकिंडर में पेपर नंबर CC8 है आज इस पेपर का हम लेक्चर नंबर 7 लेने जारी हूं है और इसमें हम unit 4 का जो इस subject की unit 4 है उसका topic है very important topic रचनात्मक्ता वो आज हम पढ़ने वाले हैं इससे पहले भी जितने भी unit 3 तक और unit 4 के भी दो topic वो हमने करे हैं उसकी videos आपको इस channel पर मिल जाएंगी मैंने playlist में सारी videos जो है वो डाल दी है आप जाकर वहाँ से वीडियो देख सकते हैं या फिर मैं उनका link आपको comment box में और description box में भी दे दूँगी आप वो वीडियो भी जरूर देख लें तो चलिए start करते हैं रचनात्मक्ता रचनात्मक्ता यानि के constructiveism रचनात्मक्ता क्या होती है सबसे पहले हम इसे जान लेते हैं रचनात्मक्ता होती है किसी भी कारिये को नए धंग से करना या नए तरीके से करना या किसी भी कारिये का सरजन करना रचनात्मक्ता कहलाती है किसी भी कार्य को खूबसूरत तरीके से पेश करना रचनाथ मक्ता कहलाती है अब यहाँ पर हम समझ लेते हैं कि रचनाथ मक्ता के बारे में किस तरह की विचारधारा है और किस तरीके से व्यक्ति सीखता है तो सबसे पहले देखें सीखने को लेकर शिक्षन जगत में दो विचारधाराएं प्रचलित हैं कोट कोन सी हैं विचारधाराएं सबसे पहले विचारधारा है कि सिक्षक ज्यान का संप्रेशन करता है और विद्यारती इस ग्यान को संप्रेशित ग्यान को ग्रहन करता है तो एक तो विचारधारा ये है कि जिसे टीचर है वो पढ़ाता है और स्टुडेंट उस ग्यान को जो है ग्रहन करता है ठीक है जनरली जैसे हमारी theoretical knowledge होती है theoretical teaching होती है ठीक है दूसरा आजाता है आपका दूसरी विचारधारा है कि अधिकम व्यक्ति की जन्वजात प्रवर्ती है वह अपने वातावरण की किरियाओं में भाग लेते हुए खुद से ही सीख जाता है जो सीखना है वो जन्वजात प्रवर्ती है अपने आप automatic जो व्यक्ति है वो समाज में रहता है और समाज को देखकर अपने आप से वो सारे काम सीखने लगता है तो यह natural process भी है तो यहाँ पर यह कहा गया है कि एक तो teacher सिखा रहा है जब व्यक्ति सीखता है और दूसरा जब व्यक्ति इंडविस वलियानी के अपने आप से ही सीखने लगता है अपने आप से ही समाज को देखकर सीख जाता है तो दुसरी विचारधारा यह समाज के अंदर है सीखने को लेकर अब आगे बढ़ते हैं कि यह विचारधारा इस बात पर बल देती है कि बालक ने ग्यान की रचना खुद से करता है ठीके तो जो हमारी सेकंड वाली विचारधारा है वो ये कहती है कि जो बच्चा है वो निया ग्यान जो है उसकी रचना अपने आप से करता है वो खुद से समाज की गतिवीदियों को देख कर सीख जाता है कि उसे अपने जीवन में किस तरीके से changes करना है और परिवर्तन करना है और सुधार करना है इसलिए इस विचार धाराय सिधान्त को रचनात्मक वाद सिधान्त भी कहा जाता है आधुनिक समय के महान विचारक और शिक्षा सास्त्री जोन डिवी के संबंद में दो तथ्यों विसलेशन किया गया ठीक है तो जोन डीवी जो बहुत बड़े सिक्षा सास्त्री थे और बहुत बड़े विचारक भी थे उन्होंने इस संबंद में दो तथ्ये बताए हैं कौन-कौन से यह तथ्ये पहले व्यक्ति समाज की सामाज किरियाओं में भाग लेते हुए स्रम सीख है जैसे जैसे समाज की किरियाओं के साथ , वो सीख से लगता है उसके साथ मिल जुल कर वो काम करने लगता है तो वो अपने आफ ही सटीक बैठती है कि एक तो व्यक्ति स्वयम जो समाज है उसके अंदर रहकर अपने आप उसकी गती वीदियो को करकर सीख जाता है देखकर समाज को और दूसरा तब होता है कि जब कुछ बड़ा चेंजिस होना होता है जब व्यक्ति में सजनात्मा गुण उत्पन होते हैं तो इसक पर प्रेसर डालता है और हर सोच के उस समस्या से निजात पाने की कोशिश करता है तो उस समस्या का समाधान मिल जाता है और इस प्रकार से एक नया सरजन एक ने विचार की उत्पत्ति होती है ठीक है ना आगे वड़ते हैं कि अधिकान सिक्षासास्त्री डीवी के इन अब यहाँ पर एक कोशन और बन जाता है कि समस्या समाधान विधी का विकास किसके विचारों के आधार पर हुआ है तो वो हैं जोन डीवी महौदे ०्टिके इसमें सिक्षक अपने पार्ट से शमबन्दी समस्याएं चातरों के समक्स प्रस्तूत करता है वे चातरों को सम समस्या चुनने को कहता है ठीक है तो बच्चे के सामने जो भी समस्या होंगी वो समस्या को रख देता है और उस में से किसी एक समस्या को से चुनने को कहता है और उसका समाधान खोजने के लिए प्रेरित करता है समस्या का चैन होने के बाद छातर अपनी रूची और छमता के लग जाता है, जैसे practical work दे दियागी यह 10 questions हैं इन 10 questions के answer मेंसे आपको जो 10 questions हैं इन 10 questions मेंसे भी किसी एक का आप अपने विवेक के आधार पर answer देंगे तो जिब बच्चा है वो किसी एक question को चुनता है और उस question को अपने विवेक के हिसाब से उसे उसका answer देना होता है और जब वो उस answer की खोज करता है तो उसमें उसका जो मस्तिश्क है वो जादा गतिसील तरीके से जादा सतर के तरीके से जादा प्रभावपून तरीके से कार्य करता है और जिससे उसके जो व्यक्ति है उसके स समस्या के समधान के लिए एक नई विचार का सर्जन हो जाता है आगे पढ़ते हैं इस में छातुर किरे समस्यायों का हल करना सीखते हैं डीवी के सिस्य किल पैट्रिक ने पहले हमारे यहां डीवी महोदे के विचार कम्प्लीट हो चुके हैं रचनात्मक सिधानत को लेकर से रचनात्मक ता वाद को लेकर अब आजाते हैं जोन डीवी के जो सिस्य थे उनका नाम था किल पैट्रिक उन्होंने भी अपने कुछ वि की बाद प्याजे ने अपने विचार दिये और अब उसके बाद प्याजे महोदे आजाते हैं पहले डीवी महोदे आए किसके संबंद में रचलात्मक वाद के सिध्धानतों के संबंद में उन्होंने अपने विचार दिये उसके बाद किलपैट्रिक महदे आये उन्होंने अपने विचार दिये और अब आजाती है नमबर थी पे वारी प्याजे महदे की प्याजे मोदे ने बताया कि संग्यान व्यक्ति को अपने वातरण के साथ समायजित होने के लिए आफशक तत्व है संग्यान का मतलब है कि समझते हुए ग्यान का अर्जन करना ठीक है ना प्याजे ने संग्यानात्मक कास को मुख्य रूप से चार भागों विभाज़त किया है ये बहुत इंपोर्टन्ट है साइकलोजी में यहां से जरूर कोशन बनता है तो यह यहां पर आपके सब्जेक के साथ भी कनेक्ट हो जाता है उसके बाद इन्होंने जो चार विभाज़त चार भाग बताएं वे थे सबसे पहले समवेदी पेश्य अवस्था दूसरी बताई इनो ने पूर संक्रियातमक अवस्था, तीसरी मूर्द संक्रियातमक अवस्था और चोथी अवस्था थी ओपचारिक संक्रियातमक अवस्था जो ये अवस्था थी पहले वाली नमबर वन ये जन्म से लेके दो वर्स तक थी यनिके जन्म से दो वर्स तक ये वस्था थी दो वर्स से लेके साथ वर्स तक और ये वस्था थी साथ वर्स लेके नमबर थी जो है ग्यारा वर्स तक और जो उपचारिक संक्रियात्मों का वस भी व्यक्ति संग्यान से यानि के बुद्धी के आधार पर विवेक के बल पर अपनी समस्याओं का जब समधान करता है तो वो संग्यानात्मक सिध्धान्त के अंतरगत आता है अब नेक्स पॉइंट आता है मनोवेग्यानिक वाइगोस्ट सकी अब हमने है याप पर आपको सबसे पहले डीवी मोहदे के बारे में बताया फिर उसके बाद किलपैट्रिक मोहदे ने उनके बारे में बताया फिर उसके बाद प्याजे मोहदे ने बताया और अब नमबर सांस्कतिक वातावरण में एक दूसरे के साथ अंतक्रिया करके अपनी ज्ञान का निर्मान करते हैं तो यहां पर वाई गोटस की मुहद sticking कह रहे हैं कि जो बालक है वो अपनी ज्ञान का निरिकेशन करता है ठीक है एक दूसरे से जो सीखता है वो समाज के साथ अंत्त क्या करेगा और अपनी ग्यान का निर्मान करेगा नेक्स्ट है इस सिधान्त को सामाजिक रचनात्मक वाद या वाईगोट सकी का संग्यानात्मक विकास का सिधान्त भी कहा जाता है आगे आजाता है रचनात्मक वाद के तत्व की रचनात्मक जो वाद है रचनात्मक जो सिधानत है इसके तत्व कौन कौन से है तो सबसे पहले आजाता है टॉल्मेन महदे के बारे में कि तॉल्मेन और हार्डी ने रचनात्मक वादी अधीगम के लिए पांच तत्व का होना जरूरी बताया है कौन कौन से है वे पांच तत्व जिनके माद्यम से हम ये साबित कर सकते हैं कि ये रचनात्मक सिधानत है जो भी knowledge है उसको उसे activate करना होगा उसको उस ग्यान को जादा उसके बारे में सोच विचार करना होगा उसके बाद है ने ग्यान को प्राप्त करना ठीक है उस पूर ग्यान के experience के आधार पर उसे कुछ नया खोजते रहना है और अपने ग्यान में बढ़ोतरी करनी है उसके करना अपने ग्यान का experiment करो अपने ग्यान को use करना ने ग्यान का प्रतिक शेपन करना यानि कि अपना जो ग्यान है जो नया ग्यान उसने पाया है प्राप्त किया है उस ग्यान को दूसरों तक भी पहुंचाना नेक्स आ जाएगा उप्रोक्त विवेचन के अधार पर हम कह सक कि रचनात्मक वाद के अनुसार अधिक एक ऐसी सामाजिक प्रिक्रिया है जिसमें बालक सक्रिये रूप से भाग लेते हुए ग्यान की रचना स्वम करता है। सामाजिक एक प्रिक्रिया उस समें और अधिक प्रिक्रिया के बीच अंत्यक्रिया होती है। जब teacher और student आपस में discuss करते हैं, तो तब नेने विचार पैदा होते हैं, teacher कुछ अपने विचार प्रकट करता है और student अपने विचार प्रकट करते हैं, जिस से बच्चों की सरजनात्मक शक्ती, बच्चों को का नए तरीके से सोचने की जो एक शक्ती है, उसका development होता है, ठीक ह उसी को रच्चनात्मक सिधान दिया पर कहा गया है, अब इसकी विशेस्ताएं समझ लेते हैं कि क्या क्या है इसकी विशेस्ताएं, सबसे पहला नंबर है कि रच्चनात्मक वाद ग्यान के संप्रेशन एवं ग्रहन करने के स्थान पर स्वेम को प्रियतन करने से ग्यान के स्टूडंट को यह सिखाना कि पुराने गिसेपीटे तरीके से आप अपने जो है ग्ञान की रचना मत करो उसको भी धिहान में रखो लेकिन अपने किसी भी कारिये को नए तरीके से करने की कोशिश करोगे तो ग्ञान जादा बहतर होगा और आपके जो स्किल्स हैं उनका भी डवलप्मेंट होगा तो उसके लिए क्या करना है कि ग्यान के संप्रेशन को ग्रहन करने के स्थान पर स्वयम के प्रेतन करने होगे कि खुद से कोशिश करनी होगी कि इस चीज को कैसे सोल करना है आगा जाता है सीखने के लिए उचित परियावरण और सामुहिक क्रियाव को आवशक मानता है तो रचनात्मकवाद क्या कहता है कि जो सीखने के उचित परियावरण और सामुहिक क्रियाएं ये होनी बहुत जरूरी है इससे बच्चों के जो विचार हैं वो निकल कर सामने आते हैं पूर ग्यान की खोज के लिए सक्रिय करने पर बल देता है वो ही जो हमने अभी अभी डिसकस किया वो ही सारी इसकी विशेशताओं के अंदर आ जाता है नेक्स्ट है रचनात्मक वाद की सीमाए की सीमाए कौन-कौन सी है इसकी सबसे पहली जो सीमा है रचनात्मक वाद की वो है मनुश्य के केवल संग्यनात्मक विकास पर बल देता है उसके कोशलात्मक भावात्मक विकास पर नहीं यहाँ पर यह जो सीमा है यह निर्धारित करता है रचनात्मक वाद की इसकी बिशुक आलोचना के अंदर भी, इसकी कुछ आलोचना भी है, वो क्या है, फिर रचनात्मक वाद है, वो मनुश्य के ग्यां को धारन यानिक बद्धी के बल पर ज्यान को बढ़ाने पर बल देता है, उसके कोशल और भावनात्मक विकास पर ये दियान नहीं दे पाता उसके बाद है सामानिय इस तरके सिख्षक व्यविध्यारती रचनात्पक अधिकम को सफलता पूरवक आगे नहीं बढ़ा सकते यहाँ पर एक दूसरी आलोचना ये भी सिधान्त की मानी जाती है कि हर एक व्यक्ति जो है इन्नोटिव नहीं होता हर एक व्यक्ति क्रियेटिव नहीं होता इन्नोवेटिव नहीं होता तो कुछ ऐसे लोग भी ऐसे बच्चे भी ऐसे सिख्षक भी समाज के अंदर होते हैं जिनके अंदर वो quality नहीं होती कि वो किसी भी कारिय को रचनात्मक तरीके से कर सके क्योंकि रचनात्मक quality हर एक व्यक्ति के अंदर नहीं होती यह आपने भी देखा होगा तो यहां पर ये एक बुराई इसके अंदर आ जाती है कि जो सामान्य व्यक्ति हैं और सामान्य सिक्षक हैं वो उन्हें सफलता पूरवक आगे बढ़ा नहीं पाते वो कहीं न कहीं बीच पे डिमोरलाइज हो जाते हैं और कारिय को सरजनात्म कारिय को बीच में छोड़ देते हैं नेक्स आजाता है इस प्रकार की कक्षा में पाठ्यकरम के अनुसार करंबद अध्यन नहीं कहता सकता ओविसली ऐसी जब कक्षा होती है रचनात्म कक्षा होती है तो उसमें समय बहुत लगता है हमें यह नहीं पता होता कि जिस प्रोजक को आज उठाकर हम चल रहे हैं वो कल कंप्लीट होगा या अगले पंदरा दिन तक भी ऐसे ही चलता रहेगा तो उसमें जो करम बदता है पाठ्यकरम की करम बदता है वो कहीं न कहीं उस पर बाधा उत्पन हो जाती है नेक्स आजाएगा इस प्रकार के अधिगम में सिक्षक का कार्य अतिव्यापक सम्वे से प्रशिक्षित करना आवश्चक है अगर विद्यारती प्रशिक्षित नहीं होगा पहले से और उसे रचनात्म क्लास में के अंदर भेज दिया जाए तो वो ऐसे ही एक दूसरे को देखता रहेगा वो कुछ कर नहीं पाएगा और और ज्यादा फैड़ जरूर हो जाएग नेक्स पॉइंट है हमारा रचनात्मक वाद के सेक्षिक नहितार्थ यानि के implication of constructiveism क्या है इसके सेक्षिक नहितार्थ वो हम देख लेते हैं सबसे पहला नंबर है हमारा कि सिक्षा के किसी इस तरके पाठ्यक्रम में उसी सामगरी को स्थान देना चाहिए जिसका निर्मान विद्यार्थी के पूरुग्यान के अधार पर किया जा सके ठीक है तो जो सामगरी है कहने का दो यह है कि पाठ्यक्रम के अंदर ऐसी सामगरियों को रखना चाहिए जिसमें जब बच्चा उसका निर्मान करने लगे तो उसको उन सामगरी की information हो ऐसा नहीं कि बिल्कुल साथ होना चाहिए उसको देनी चाहिए कि जिसके बारे में उसे information हो तभी वो उन चीजों में कुछ change कर सकता है उन चीजों को नए तरीके से प्रस्तूत कर सकता है नेक्स लाजाएगा सिक्षकों द्वारा ग्यान के संप्रेशन एवन छात्रों द्वारा ग्यान को ग्रहन करने के स्थान पर छात्रों को अपने स्विम के प्रियत्न से ग्यान का निर्मान के अफसर देने चाहिए वे इस कारिये में सिक्षकों को सहभागी वे दोनों रूपों में कारिया करना चाहिए वह वाली चीजे जो हमने अभी डिसकस की थी कि जो कम्यूनिकेशन होगा जो भी सिख्षकों और ग्यान के संप्रेशन में चात्र द्वारत जो भी ग्रहेंड किया जाएगा उसके लिए चात्र को खुद चात्र के ऊपर छोड़ देन लेकिन चात्र को स्वयम करने के लिए प्रेरित करना चाहिए नेक्स लाजाएगा शिक्षकों को कक्षा में ग्यान के निर्मान के लिए उचित परियावरन यानि के वातवरन का निर्मान करना चाहिए ने ग्यान के निर्मान के लिए शिक्षक विध्यारती विध्यारती व औम विद्ध्याल्यों के बीच अंतक्रिया होनी चाहिए, विद्जारों का आदान प्रदान होना चाहिए, तर्क होने चाहिए वह उसके बाद निसकर, निर्णे निकलने चाहिए. सेम वही बात है कि School to School Debate होने चाहिए, बच्चों के अंदर विचार विमर्ष होने चाहिए विचार विमर्ष विधी का प्रियोग करना चाहिए जिससे जो समस्या है उसका समाधान बच्चों के थुरू निकलेगा और एक नए विचार का जनम होगा जिसे रचनात्मक सिधान्त या रचनात्मक्वाद सिधान्त के नाम से जाना जाएगा ठीक है स्टुडेंट्स ये सारे नोर्स आपके कम्प्लीट हो गए हैं होप करती हूं कि आपको सारी चीजे समझ में आ गई होंगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें अपने फ्रेंड्स के साथ और अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो करपा करके चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करतें